नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे प्रयोग के आधार पर शब्दों के कितने भेद होते हैं। प्रयोग के आधार पर शब्दों के कितने भेद होते हैं तो हम जानते हैं प्रयोग के आधार पर शब्दों को दो वर्गों में विभाजित किया गया है, विकारी शब्द और अविकारी शब्द। विकारी शब्द और अविकारी शब्द। विकार क्या होता है? परिवर्तन। विकार का मतलब क्या होता है दोस्तों? परिवर्तन। तो आप इससे अंदर लगा लगा सकते हैं, विकारी शब्द वे होते हैं जिनमें विकार उत्पन्न हो जाता है और अविकारी शब्द क्या होते हैं? जिनमें कोई विकार उत्पन्न नहीं होता है। ये प्रतियोगिता परीक्षाओं में व एमपी बोर्ड की परीक्षाओं में पूछे जाते हैं व सीबीएसई की परीक्षाओं में भी पूछ लिए जाते हैं। तो हम देखते हैं सबसे पहले विकारी शब्द। विकार का अर्थ है परिवर्तन या बदलाव। विकार शब्द का अर्थ होता है परिवर्तन या बदलाव। जिन शब्दों में, जिन शब्दों के रूप में लिंग, वचन, कारक, काल आदि के कारण परिवर्तन हो जाता है, उन्हें हम विकारी शब्द कहते हैं। दोस्तों, विकारी शब्द वे होते हैं जो लिंग लिंग कितने प्रकार के होते हैं hindi में? स्त्रीलिंग व पुल्लिंग। वचन, एक वचन वह बहुवचन। काल, भविष्यकाल, भूतकाल, वर्तमान काल, कारक आदि के कारण परिवर्तन हो जाते हैं, उन शब्दों को हम विकारी शब्द कहते हैं। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण तथा क्रिया विकारी शब्द हैं। अब देखते हैं हम उदाहरण जैसे संज्ञा। सबसे पहले हम देखते हैं संज्ञा शब्द जो विकारी शब्द हैं। लड़का, तो लड़के को हम, लड़का शब्द जो है इसको हम बदल सकते हैं स्त्री के अनुसार और पुरुष के अनुसार और काल के अनुसार, वचन के अनुसार हम बदल सकते हैं इसे। जैसे लड़की, लड़के, लड़कियां। यहाँ पर देखो एक शब्द था लड़का, इसको लिंग से बदला हमने तो क्या हो गया? लड़की। फिर हमने वचन के अनुसार बदला तो क्या हो गया? लड़कियां। इसी प्रकार लड़के। सर्वनाम में देखिए आप, सर्वनाम एक शब्द है मैं, सर्वनाम शब्द है मैं। अब ये मैं शब्द भी कैसा शब्द है? विकारी, क्योंकि इसमें क्या हो जाएगा? विकार उत्पन्न हो जाएगा। तो देखिए मेरा, मेरी, मैंने, मुझे, हम।
फिर है क्रिया। क्रिया में हम कौन, हमने कौन सा शब्द लिया? लिखना। तो ये लिखना शब्द को भी हम क्या कर सकते हैं? बदल सकते हैं लिंग के अनुसार, वचन के अनुसार, कारक के अनुसार और काल के अनुसार। लिखता है, लिखा, लिखेगी। इसी प्रकार है विशेषण। विशेषण का हमने कौन सा शब्द लिया है? ऊँचा। ये जो ऊँचा शब्द है, इसको भी हम लिंग, वचन, कारक, काल के अनुसार बदल सकते हैं। ऊँची, ऊँचे। अब देखिए दोस्तों, अविकारी शब्द। अविकारी शब्द वे होते हैं जो लिंग, वचन, कारक, काल आदि के प्रभाव के कारण भी कोई परिवर्तन नहीं होता है। अर्थात वे शब्द जिनका लिंग, वचन, कारक, काल आदि के संपर्क होने पर भी कोई परिवर्तन नहीं होता है, उन्हें हम अविकारी शब्द कहते हैं। क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक तथा विस्मयादि बोधक अविकारी शब्द होते हैं। इसमें कौन कौन शब्द थे विकारी में? संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण। जबकि इसमें क्या है? क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक शब्द। इनके अंतर्गत जो भी शब्द आते हैं वो अविकारी होते हैं। उदाहरण देखते हैं, जैसे क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण में हम देखते हैं धीरे धीरे, ज़ोर से, आज, कल, शीघ्र आदि। अब जैसे कि लड़का है, लड़का बोलेगा माता मुझे धीरे धीरे चलना है। लड़की बोलेगी तो वो भी क्या कहेगी, मुझे धीरे धीरे चलना है। ऐसा नहीं कि लड़का बोल रहा है धीरे धीरे और लड़की बोलेगी धीरे धीरे। तो ये जो धीरे धीरे शब्द है धीरे ही धीरे रहेगा, चाहे किसी भी काल में आ जाए, चाहे किसी वचन में आ जाए, चाहे किसी लिंग में आ जाए, चाहे कारक में आ जाए। इसी प्रकार जोर से आज, कल, शीघ्र आदि। अगर लड़का बोलेगा कि कल मुझे स्कूल जाना है तो ये कल ही रहेगा शब्द। लड़की बोलेगी कल मुझे स्कूल जाना है तो ये लड़की के लिए भी कल ही रहेगा। ऐसा नहीं कल ही मुझे कल ही स्कूल जाना है या फिर मुझे कल स्कूल जाना है। इसी प्रकार वचन में कल हम स्कूल जाएँगे तो यानी कि बहुवचन हो गया, तो यानी कि कल हम, तो हमने क्या कर दिया बहुवचन। कल मैं स्कूल जाऊँगा तो यहाँ पर क्या हो गया एक वचन हो गया, तो ये एक वचन आया, बहुवचन तो क्या रहा शब्द कल ही रहा, ना कि एक वचन बहुवचन के प्रभाव से बदला। इसी प्रकार है संबंध बोधक। संबंध बोधक शब्द हैं साथ, सामने, में, पर, बिना आदि। ये शब्द भी लिंग, वचन, कारक के आ जाने पर परिवर्तित नहीं होते हैं। इसी प्रकार है समुच्चय बोधक। समुच्चय बोधक शब्द हैं और, किंतु, तथा, परंतु, लेकिन आदि। ये शब्द भी लिंग, वचन, कारक, काल आदि के आ जाने पर भी परिवर्तन नहीं होते हैं। इन्हें अविकारी शब्द कहा जाता है, जैसे कि और। तो ये और आप किसी प्रकार लिख के देखना, और ही नहीं होगा, औरू नहीं होगा, ओरे नहीं होगा। किंतु का किंती नहीं होगा, किंते नहीं होगा। तथा का तथी, तथु, तथो नहीं होगा। ये तथा का तथा ही रहेगा, चाहे लड़का बोले, चाहे लड़की बोले, चाहे एक वचन बोले, चाहे बहुवचन बोले, चाहे किसी भी काल में बोला जाए। परंतु का परंती नहीं होगा, परंते नहीं होगा, ये परंतु ही रहेगा। इसी प्रकार है विस्मयादि बोधक। अब विस्मयादि बोधक शब्द कौन से होते हैं? वह, आहा, ओह, हाय, छी आदि। और लड़का भी क्या बोलेगा? छी, कितनी बदबू है। लड़की भी क्या बोलेगी? छी, कितनी बदबू है। ऐसा नहीं कि छी परिवर्तित हो जाएगा। हाय, आहा, वाह। ठीक है दोस्तों, ये होते हैं विकारी शब्द और ये होते हैं अविकारी शब्द। धन्यवाद।